नमस्कार दोस्तों चत्तीसगर की ताजा खबर में तो इस समय की बड़ी घटना सामने आई है। बिजली खंबे की तार से लगा कर्ट, लड़की की मौत, खेल-खेल में पकड़ लिया इलेक्ट्रिक पोल का स्टे तार, मौके पर तोड़ा दम, चत्तीसगर के दुर्ग जिले में बिजली विभाग की लापरवाही से एक लड़की की जान चली गई। इलेक्ट्रिक पोल की स्टे तार को छूते ही सोला साल की लड़की कर्ट की चपेट में आ गई। उसकी मौत के बाद से माता पिता सदमे में है। भिलाई तीन पुलिस मामले की जाज कर रही है। भिलाई तीन थाना के टियाई मनीश शर्मा ने बताया की विश्व बैंक कॉलोनी सेक्टर एक निवासी मिन्टु शील की बेटी विनीता शील की बुधवार दोपहर एक बजे कर्ट लगने से मौत हो गई। जुलस गई और उसकी वहीं पर मौत हो गई। बिजली विभाग की लापरवाही को दिखाता है। उन्होंने पुलिस से बिजली विभाग के जिम्मेदार अधिकारी के खिलाफ मामला दर्चकर कारवाई की मान की है। लोगों के विरोध के बाद ती आई मनीश शर्मा तहसीलदार रवी विश्व कर्मा के साथ घटना स्थल पर पहुँचे। उन्होंने वहां मौके का मुआयना किया। उन्होंने देखा कि वहां सडक किनारे लगे पेडों की डाल सीधे बिजली की वाय को टच कर रही है। इसके बाद तहसीलदार ने इसे लेकर नाराजगी जताई और ऐसे पेडों की छटाई करने को कहा। महले के लोगों का आरोप है कि पेड़ से चिपके पोल पर काफी समय से करता रहा था। इसकी शिकायत महले के लोगों ने कई बार बिजली विभाग के अधिकारियों और करमाचारियों से की है। इसके बाद भी उन्होंने ध्यान नहीं दिया। उनकी लापरवाही से शील परिवार की इकलोती बेटी की मौत हो गई हादसे के घंटे भरबाद बिजली कमपनी के कर्मचारी मौके पर पहुचे और पेड़ की छटाई की